Hello everyone, welcome to my channel online GS by Diwakar. यहाँ पे देखिए हम लोग Physical Geography के प्रीवियस ईयर सॉल्व कर रहे थे और ये टोटल प्रीवियस ईयर आपका UPSC का है। और ये जो भी प्रीवियस ईयर यहाँ पे हम लोग सॉल्व कर रहे हैं उसको पूरा डिटेल में देख रहे हैं, जो आपके आगामी PGT, TGT, GIC, RPSC, college lecturer, साथ ही साथ ये आपका हायर एजुकेशन कमीशन के लिए यानी असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए काफ़ी यूजफुल होने वाला है। और यहाँ पे देखिए आप लोग यदि टेस्ट सीरीज से जुड़ना चाहते हैं तो इस नंबर पे व्हाट्सअप करके वहाँ टोटल डिटेल आपको मिल जाएगा। यहाँ पे आपको कंप्लीट NET का भी टेस्ट सीरीज अवेलेबल है। ये जो NET का टेस्ट है वो आपका हायर के लिए और RPSC कॉलेज लेक्चरर के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है, क्योंकि दोनों का सिलेबस ऑलमोस्ट एक ही जैसा है। और यहाँ पे आपका TGT PGT का कंप्लीट यूनिट पे भी टेस्ट यहाँ पे चलाए जा रहे हैं। ठीक, तो यदि आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसमें आप व्हाट्सअप करके कंप्लीट डिटेल प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पे कंप्लीट यूनिट का और साथ ही साथ यहाँ पे यूनिट वाइज का भी टेस्ट सीरीज अवेलेबल है। ठीक, तो यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न जो दिया गया है कि निम्नलिखित पारिस्थितिक वर्गीकरण पर विचार कीजिए। दिया है कि टैगा है और उष्णकटिबंधीय सदापर्णी है, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती है, टुंड्रा है। इसमें दिया है कि पारिस्थितिक वर्गीकरणों की धवलता परिणामों का घटता हुआ क्रम कौन सा। धवलता यानी कि एल्बिडो। ठीक, क्या पूछ रहा है यहाँ पे कि एल्बिडो के बारे में पैंतालीस प्रश्नों को आप लोगों ने देख लिया था, इसमें पंद्रह प्रश्न हम लोग देखते हैं। चलिए आगे जैसा भी होगा प्रश्नों का क्रम आगे पीछे हम लोग कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है उससे। तो पारितंत्र के अनुसार जो टैगा है, ठीक, टैगा की अपेक्षा टुंड्रा का जो एल्बिडो होता है वो मैक्सिमम होता है यानी अधिकतम होता है। तो इस आधार पे हम लोग देखेंगे कि चूँकि जो बर्फ़ वाला क्षेत्र होता है वो क्या होता है, उसका जो एल्बिडो होता है मैक्सिमम होता है, आप जानते हैं बर्फ़ का। ठीक, तो टुंड्रा क्या है, यहाँ पे बर्फ़ ज़्यादा होता है, तो जाहिर सी बात है कि इन दो पर्णपाती वनों की अपेक्षा टैगा का ज़्यादा होगा। लेकिन टैगा जो टुंड्रा के नीचे वाला एरिया होता है, तो इस इसका मतलब कि टुंड्रा का जो है इससे भी ज़्यादा होगा एल्बिडो, तो सबसे ज़्यादा आपका टुंड्रा हो जाएगा। ठीक, यानी कि फोर। उसके बाद आपका कौन सा आ जाएगा, उसके बाद आपका टैगा होता है। ठीक, दूसरे नंबर पे आपका टैगा आ जाएगा। फिर उसके बाद कौन सा आ जाएगा, उसके बाद आपका उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन आ जाएगा, यानी कि उष्णकटिबंधीय पर्णपाती। उसके बाद सदाबहार चूँकि सबसे नीचे निम्न अक्षांशों पे पाया जाता है, इसलिए इसका अल्बिडो भी उसी के अनुसार कम यहाँ पे होगा, तो फोर वन थ्री टू हो जाएगा बी। अगला देखिए, दोनों गोलार्धों के साठ से पैंसठ अक्षांशों में उच्च दाब के बजाय निम्न दाब पेटिका होती है, कथन है ये। ठीक, कथन कह रहा है कि साठ से पैंसठ डिग्री अक्षांशों के बीच जो है लो प्रेशर बेल्ट होता है। ठीक, जबकि रीजन बता रहा है कि निम्न दाब क्षेत्र जो है भूमि पर नहीं बल्कि महासागरों पर अस्थायी होते हैं।
ठीक, तो यहाँ पे देखिए जो कथन दिया गया है ये सत्य है कि जो उपध्रुवीय क्षेत्र हो गया या साठ से पैंसठ डिग्री अक्षांश हो गया, यहाँ पे दोनों गोलार्धों में लो प्रेशर होता है और इन क्षेत्रों में निम्न दाब रहता है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि पृथ्वी के घूर्णन के कारण जो धरातलीय पवनें हैं ये ऊपर फैल जाती हैं। ठीक, जब धरातलीय पवनें ऊपर फैल जाएंगी तो नीचे उतर नहीं पाएंगी, तो यहाँ पे जो प्रेशर हो जाएगा कैसा होगा, वो लो प्रेशर यहाँ पे दिखता है, यानी उपध्रुवीय क्षेत्रों में लो प्रेशर होता है। ठीक, तो कथन तो आपका सत्य, कारण कह रहा है कि निम्न दाब क्षेत्र जो है भूमि पर नहीं बल्कि महासागरों पर अस्थायी होते हैं। तो जो आपका लो प्रेशर बेल्ट होता है ये महासागरों पर अस्थायी नहीं होते हैं, तो इस आधार पे आपका सी राइट हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। यहाँ पे पृष्ठीय वायु चक्रवात के केंद्र के ऊपर अभ्यंतर कुंडलित होती है, यानी जो सरफेस वायु है या पृष्ठित वायु है जिसे आप कह सकते हैं पृष्ठीय वायु है, ठीक, तो ये कह रहा है कि यहाँ पे कि पृष्ठीय वायु चक्रवात के केंद्र के ऊपर बाह्य अभ्यंतर कुंडलित होती है। कारण बोल रहा है कि हवा चक्रवात के केंद्र में अवरोहित होती है। क्या होती है, जो हवा है ये चक्रवात के केंद्र में उसका आरोहण होता है। तो इस आधार पे देखिए धरातलीय पवनें जो है चक्रवात के केंद्र की ओर प्रवाहित होती हैं, ये आप लोग जानते ही हैं। तो यानी पृष्ठीय जो वायु है, जो धरातलीय वायु है, चक्रवात के केंद्र के ऊपर कुंडलित होती हैं, बात सही है। रीजन देखिए यहाँ पे दे रहा है कि केंद्र में जो है निम्न दाब क्षेत्र विकसित करती हैं ये, तो हवा चक्रवात के केंद्र में अवरोहित यानी कि उतरती है। देखिए होता क्या है कि जब यहाँ पे लो प्रेशर रहेगा तो बाहर से हवाएं अंदर आएंगी, ठीक, अंदर आएंगी तो यानी हवाओं का क्या हो गया, अवरोहण हुआ या आरोहण कह सकते हैं आप, यानी कि यहाँ पे हवाएं उतरती हैं चक्रवात के केंद्र में। तो इस आधार पे हम लोग ये कह सकते हैं कि इसका रीजन भी राइट है, यानी ए आर दोनों सही सही व्याख्या भी कर रहा है। अगला देखिए फोर्टी नाइन का कि जलवायु और विषयक स्थानों पर विचार करना है। ठीक, जलवायु, निम्नलिखित जलवायु और विषयक तथ्यों पर विचार कीजिए। और इसमें दे रहा है कि संघनन, उच्च ताप एवं आर्द्रता, ये देखिए आपका NET में पूछा गया था एक बार। संघनन, उच्च ताप एवं आर्द्रता, पर्वत विज्ञान, ऊर्ध्वाधर हवा गर्जन, मेघ, यानी कि दे रहा है कि इसमें गर्जन वाले बादलों का विकास किस किस तथ्य के कारण होता है। ठीक, तो जो गर्जन वाले, गरजने वाले बादल हैं उनका विकास जो है किन किन कारणों से होता है। ठीक, तो यहाँ पे देखिए संघनन से होता है। उच्च ताप एवं आर्द्रता जब होगी तभी ये स्थिति उत्पन्न होगी। पर्वत विज्ञान, ठीक, पर्वत विज्ञान यानी कि यहाँ पे जो जैसे मेघ गर्जना हो गया तो उच्च ताप और आर्द्रता के कारण विकसित होती हैं। इसमें पवनें जो है ऊर्ध्वाधर गति से चलती हैं, ये आपको पता ही है, यानी ऊर्ध्वाधर हवा का गर्जना मेघ हो जाएगा। जलवाष्प जो है संघनित होकर बादलों का निर्माण करता है, ठीक, निर्माण करके पर्वतीय वर्षा के रूप में पृथ्वी पर ये पुनः प्रकट हो जाती हैं, तो इसलिए पर्वत विज्ञान भी आ गया, यानी एक दो तीन और चार सभी यहाँ पे राइट हैं। अगला देखिए उनचास हो चुका है, पचास नंबर देखिए दिया है कि अल्पकालिक जलवायु संबंधी कथन के लिए पिछले दशक में ज्ञात हुई निम्नलिखित स्थितियों में से कौन सी एक भारतीय उपमहाद्वीप में विरल क्षीण मानसून वर्षा से संबद्ध है। ठीक, तो अल्पकालिक जलवायु संबंधी कथनों के लिए पिछले दशकों में ज्ञात हुई यानी कौन सी स्थिति जो है भारतीय उपमहाद्वीप में मानसून के क्षीण होने का कारण है। ठीक, तो यहाँ पे दिया है ला नीना धारा प्रवाह की गति, एल नीना या दक्षिणी दोलन, विश्वव्यापी स्तर या पादप गृह प्रभाव। तो राइट आंसर यहाँ पे देखिए एल नीनो और दक्षिणी दोलन हो जाएगा। चूँकि जो एल नीनो है ये आप जानते हैं कि पेरू के तट पे लगभग 180 किलोमीटर की दूरी पर तीन डिग्री दक्षिण से लेकर छत्तीस डिग्री दक्षिणी अक्षांशों के मध्य ये पूरा प्रवाहित होती हैं। और ये कैसे होते हैं, इनका जल गर्म होता है, ये गर्म जल धारा होती हैं। जब ये हिंद महासागर में प्रवेश करती हैं तो भारतीय उपमहाद्वीप के पास जल एवं स्थल पर क्या होता है, दबाव कम हो जाता है। ठीक, जब दबाव कम हो जाएगा तो इसके प्रभाव की वजह से मानसूनी पवनें कमज़ोर हो जाती हैं। जबकि ला नीना की प्रभाव एक प्रतिसागरीय धारा है जिसका आविर्भाव उस समय होता है जब एल नीनो का प्रभाव समाप्त हो जाता है। एल नीनो के कारण सामान्य से अधिक वर्षा होती है। भारत में मानसून अधिक सक्रिय हो जाता है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में जो ला नीना था उसके अत्यधिक सक्रिय होने से भारत और बांग्लादेश में बाढ़ की स्थिति पैदा हो गई थी। यही यदि हम लोग एल नीना और दक्षिणी दोलन की बात करें तो ये दोनों एक दूसरे से अंतर संबंधित होते हैं। अतः इन्हें हम लोग ये कह सकते हैं कि इन्हें सम्मिलित रूप से एंसो भी कहा जाता है। एंसो यानी कि एल नीना और आपका सदर्न ऑसिलेशन। ये जलवायु एंसो को प्राकृतिक प्रकोप का भी जलवायु विज्ञानी जो है एंसो को यानी कि एल नीनो और दक्षिणी दोलन को क्या मानते हैं, प्राकृतिक प्रकोप का भी एक पर्याय मानते हैं। ठीक, और इसी तरह से एक प्रश्न आपका टेस्ट में भी कराया गया था। तो टेस्ट में ये दिया गया था कि एल नीनो जब सक्रिय होता है तो भारत के दक्षिण वाले पार्ट में स्पेसिफिक स्पेशली जो है आपका केरल तमिलनाडु में भी वर्षा प्राप्त होती है। हालांकि साउथ दक्षिण पूर्व एशिया में सूखा पड़ जाता है। ठीक, तो थोड़ा सा ये इसके अपोजिट होता है, लेकिन केरल तमिलनाडु में ये वर्षा सामान्य वर्षा प्राप्त होती है, लेकिन पूरा उत्तर भारत और उपमहाद्वीप लगभग सूखा रहता है। पिछले सौ वर्षों के आंकड़ों पे हम लोग नज़र डालें तो लगभग आप लोग किताबों में पढ़े होंगे कि लगभग तिरालीस बार जो है सामान्य वर्षा ये देखी गई है इसकी वजह से। अगला देखिए, कौन सा एक लैगून झील नहीं है? अष्टमुडी झील, चिल्का झील, पुलिकट झील। ठीक, तो यहाँ पर देखिए अष्टमुडी, चिल्का, पुलिकट ये सभी झीलें जो है ये लैगून झीलें हैं। ठीक, जबकि आपका पेरियार जो झील है ये लैगून झील नहीं है, ये मानव द्वारा निर्मित झील है। प्रश्न आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि भारत की सबसे सुव्यवस्थित झील कौन सी है, तो सबसे सुव्यवस्थित झील पेरियार झील है, क्योंकि ये मानव के द्वारा निर्मित झील है। ठीक, ये भी पूछा जा सकता है मानव निर्मित झील कौन सी है। हमारे सौर परिवार के संदर्भ में कौन सा कथन यहाँ पे आपका जो दिया गया है।
तो यहाँ पे देखिए जो दिया गया कथन है कि हमारे सौर परिवार के बारे में कौन सा कथन जो है सही है। हमारे सौर परिवार के सभी ग्रहों में पृथ्वी जो है सघनतम, यानी कि पृथ्वी का जो घनत्व है ये अधिकतम देखा जाता है। पृथ्वी के संगठन में मुख्य तत्व जो सिलिकॉन है, सिलिकॉन नहीं बल्कि लोहा और ऑक्सीजन है। उसके बाद सूर्य में सौर परिवार के द्रव्यमान का लगभग 75% अंतर्दिष्ट है। सूर्य का व्यास पृथ्वी के व्यास का 190 गुना है। ठीक, तो यदि हम लोग बात करें तो सभी ग्रहों में पृथ्वी का जो घनत्व है ये सबसे ज़्यादा होता है, यही राइट है आपका। घनत्व के अनुसार हम लोग बात करें तो पृथ्वी है, उसके बाद आपका बुध का आ जाता है, बुध के बाद शुक्र है, फिर मंगल है, फिर वरुण है, फिर बृहस्पति, फिर अरुण, और सबसे कम जो घनत्व होता है वो शनि का होता है। ठीक, उसके बाद देखिए यहाँ पे आपका 53 का नंबर का जो प्रश्न है, कथन दिया गया वायुमंडल में नमी की मात्रा अक्षांश से संबंधित होती है। ठीक, अब देखिए आर्द्रता की बात कर रहा है कि वायुमंडल में जो आर्द्रता की मात्रा है ये अक्षांश पर निर्भर करती है, तो ये बात सही है। क्यों निर्भर करती है? कारण देखिए कि नमी को जलवाष्प के रूप में रखने की क्षमता तापमान से संबद्ध होती है, यानी कि जो जलवाष्प धारण करने की क्षमता है ये टेम्परेचर से संबंधित होती है। टेम्परेचर बढ़ाने पे नमी धारण करने की क्षमता भी बढ़ जाती है। तो यहाँ पे देखिए वायुमंडल में आर्द्रता की मात्रा अक्षांश पर निर्भर करती है, क्योंकि तापमान अक्षांश पर भी निर्भर करता है और आर्द्रता ग्रहण करने की क्षमता भी अक्षांश पर निर्भर करती है। इसी कारण जो है वायुमंडल में नमी की मात्रा भी अक्षांश से संबंधित होती है। तो इसमें ए और आर दोनों सही है, सही व्याख्या भी कर रहा है। अगला देखिए, शीतोष्ण वनों के विपरीत यदि उष्णकटिबंधीय वर्षा वन का निरीक्षण किया जाए तो उत्पादी कृषि स्थल निकलते हैं जो कई वर्षों तक रासायनिक उर्वरकों के बिना भी गहन कृषि का भरण पोषण कर सकते हैं। यानी कि यहाँ पे जो दिया गया है कि जो शीतोष्ण वन होते हैं, ठीक, क्वेश्चन नंबर 54 कि शीतोष्ण वन जो है, शीतोष्ण वनों के विपरीत यदि उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों का निरीक्षण किया जाए तो इसमें जो खनिज मात्रा है ये सर्वाधिक पाई जाती है, ऐसा इनका मानना है। तो ये बोल रहे हैं कि जो उष्णकटिबंधीय वन होते हैं यदि इसकी सफाई हो जाए तो रासायनिक उर्वरक के बिना प्रयोग के ही इसका भरण पोषण यानी काफ़ी समय तक जो है लोगों का भरण पोषण किया जा सकता है। कारण दे रहा है शीतोष्ण वनों की तुलना में उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों की प्रधान उत्पादकता यानी कि प्रोडक्टिविटी अधिक होती है। ठीक, तो यहाँ पे हम लोग यदि बात करें तो पूरे साल वर्षा की वजह से जो उष्णकटिबंधीय वर्षा वन है इसकी भूमि में जो खनिज लवण है ये क्या होते हैं, घुलकर बह जाते हैं और यहाँ पे जो मृदा होती है उसमें रासायनिक उर्वरकों की मात्रा जो है कम हो जाती है, क्योंकि यहाँ पे आप जानते हैं उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में मैक्सिमम वर्षा प्राप्त होती है। ठीक, जब अधिकतम वर्षा और अधिकतम तापमान प्राप्त होता है तो जो यहाँ पे मिट्टी में ह्यूमस की मात्रा में कमी आने लगती है और फसल के उत्पादन यानी प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए रासायनिक उर्वरकों की आवश्यकता यहाँ पे आपको पड़ेगी। जबकि शीतोष्ण वनों की तुलना में उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों की जो प्रोडक्टिविटी होती है ये अधिक होती है। तो ये आपका आर जो है राइट है, ये रॉन्ग हो जाता है, तो आंसर डी राइट हो जाएगा। अगला देखिए यहाँ पे दिया है आपका रीजन और असर्शन। तो भूमध्य रेखा के दोनों ओर पाँच से लेकर आठ डिग्री अक्षांशों तक अक्षांश तक के क्षेत्रों में वर्ष भर वर्षा होती है। ठीक, कथन दिया है कि पाँच डिग्री से लेकर आठ डिग्री अक्षांशों में भूमध्य रेखा के निकट जो है हमेशा वर्ष भर जो है हाई टेम्परेचर और रेनफॉल जो है यहाँ पे होती है। रीजन दे रहा है कि मैक्सिमम टेम्परेचर यानी उच्च तापमान उच्च आर्द्रता के कारण भूमध्य रेखा के निकट अधिकतर दोपहर को जो है संवहनी वर्षा की प्राप्ति होती है। ये भी आपका सही है, ये भी सही है, ये रीजन भी सही बता रहा है कि चूँकि संवहनी वर्षा होती है और दोपहर के बाद टेम्परेचर हाई हो जाता है, ह्यूमिडिटी भी हाई हो जाती है, यानी कि वाष्पीकरण भी ज़्यादा हो जाता है। इसकी वजह से क्या होता है कि यहाँ पे वर्षा प्राप्त होती है। वर्षा की जो प्रकृति यहाँ पे कैसी होती है, ये संवहनी प्रकार की वर्षा यहाँ पे प्राप्त होती है। ठीक, तो इस आधार पर आपका ये वाला हो जाएगा विकल्प। अगला देखिए 56 का विश्व के वन क्षेत्रों में से एक का फैलाव जो है सर्वाधिक परसेंटेज पे है, यानी सर्वाधिक में या सर्वाधिक दूरी पर है कौन सा इसमें वन है। ठीक, यानी कि किस वन क्षेत्र का जो है फैलाव सबसे ज़्यादा देखा जाता है, सर्वाधिक क्षेत्रफल पर कौन सा वन पाया जाता है। ठीक, तो यहाँ पे जो आपका कोणधारी वन है, शीतोष्ण शंकु, शीतोष्ण पर्णपाती, उष्ण का उष्णकटिबंधीय मानसूनी या उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। ठीक, तो कोणधारी जो वन होता है, ठीक, तो कोणधारी कौन सा होता है, शीतोष्ण शंकुधारी जो वन होता है इसे कोणधारी वन कहा जाता है। इसकी जो मात्रा है या इसका जो क्षेत्रफल है वो धरातल पर सर्वाधिक होता है। ठीक, तो अगला देखिए 57, सूर्य के इर्द गिर्द परिक्रमा करने के लिए निम्न में से कौन सा एक ग्रह जो है सबसे ज़्यादा समय लेता है? तो सबसे ज़्यादा जो समय लेता है वो आपका बृहस्पति है, क्योंकि यह इनकी अपेक्षा दूर है। उसके बाद देखिए अगला जो प्रश्न यहाँ पे 58 है, भूमध्य रेखा के ऊपर वायुमंडल की जो मोटाई है वो अधिकतम होती है। ठीक, तो भूमध्य रेखा के ऊपर जो वायुमंडल है उसकी मोटाई अधिकतम होती है। उसके बाद दिया है कि भूमध्य रेखा के ऊपर जो उच्च सूर्यातप एवं तीव्र संवहनी धाराएं बहती हैं। ठीक, तो भूमध्य रेखा के ऊपर वायुमंडल की मोटाई अधिकतम नहीं बल्कि कहाँ पे होती है, ध्रुवों पर ज़्यादा होती है। ध्रुव एवं भूमध्य रेखीय क्षेत्रों पर प्राप्त की जाने वाली सौर विकिरण की असमान मात्रा जो है, सौर विकिरण की असमान मात्रा के कारण वायुमंडलीय एवं महासागरीय परिसंचरण उत्पन्न होता है। चूँकि उच्च अक्षांशों में अधिक परावर्तन एवं अवशोषण होता है, इसलिए जो सौर विकिरण होता है उसको यहाँ तक पहुँचने में वायुमंडल की मोटी परत को पार करना पड़ता है।
ठीक, तो उच्च अक्षांशों में अधिक परावर्तन और अधिक अवशोषण होता है। तो इसीलिए यहाँ पे ये कहा जा सकता है कि जो आपका ए है ये रॉन्ग हो जाता है, क्योंकि आप जानते हैं कि भूमध्य रेखा के ऊपर जो क्षोभ मंडल है उसकी ऊंचाई ज़्यादा ध्रुवों पर कम पाई जाती है, क्योंकि यहाँ पे वायुमंडल काफ़ी मोटाई उसकी ज़्यादा भी होती है और कई रीजन भी इसके पीछे हैं। भूमध्य रेखा के ऊपर उच्च सूर्यातप और तीव्र संवहनी धाराएँ बहती हैं, तो ये आपका सही है, उच्च सूर्यातप और तीव्र संवहनी धाराएँ बहती हैं। तो इस आधार पे जो आपका आर जो है ये राइट है, ए आपका रॉन्ग हो जाता है। ठीक, किसी भी प्रश्न में कहीं कन्फ्यूजन हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। अगला देखिए प्रश्न यहाँ पे दिया गया है कि ज्वालामुखी पर्वत माउंट सेंट हेलेना, ठीक, माउंट सेंट हेलेंस कहाँ पर स्थित है? चिली है, जापान है, फिलीपींस है और आपका यूएसए है। तो सेंट हेलेना नामक ज्वालामुखी पर्वत ये आपका कहाँ पे है? यूएसए में है। अगला देखिए और आज का लास्ट प्रश्न है ये आपका कि कथन दिया गया चाँद का सदैव एक अभिन्न फलक ही पृथ्वी की ओर से दिखता है। ठीक, तो ये बात सही है, एक ही पार्ट दिखता है। चाँद अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री दिवस में घूर्णन करता, घूर्णन पूरा करता है, जो लगभग उतनी ही अवधि है जितना कि पृथ्वी की परिक्रमा करने में वह लगाता है। ठीक, तो यहाँ पर देखिए कथन आपका सही है, कारण गलत है। कारण क्यों गलत है? क्योंकि हम चंद्रमा का केवल एक ही साइड देख पाते हैं। चंद्रमा क्योंकि पृथ्वी का जो चक्कर लगाते समय एक ही साइड को दर्शनीय रखता है, यह एक चक्कर पूरा करने में लगभग सत्ताईस दिन लेता है। ठीक, सत्ताईस दिन का समय लेता है, सत्ताईस दशमलव तीन दो के आसपास ये है। तो लगभग इतने समय में वो अपने अक्ष पर भी एक चक्कर पूरा कर लेता है। इसके परिणामस्वरूप पृथ्वी से हमें चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई देता है। ठीक, तो यहाँ पे जो साढ़े तेईस दिया है सत्ताईस होना चाहिए था। तो इस आधार पे आपका जो सही विकल्प यहाँ पे हो जाएगा ये आपका हो जाएगा सी, ए सही है और आर गलत है। ठीक, तो यहाँ पे हम लोगों ने पंद्रह प्रश्नों को देख लिया है और ये टोटल प्रश्न आप लोग एक बार रिवाइज भी कर लिया करिए। यदि आप और भी पार्ट नहीं देखे हों तो उन पार्ट को भी देख लीजिए, क्योंकि यहाँ से प्रश्न आपका निश्चित रूप से पूछा जाना ही है। ठीक, तो आज के लिए इतना ही और पुनः एक बार फिर आपको यहाँ पे इन्फॉर्म कर दिया जा रहा है, टेस्ट सीरीज का आपको टोटल डिटेल यहाँ पे अवेलेबल करा दे रहे हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि जो टेस्ट सीरीज आपकी कराई जा रही है वह किस लेवल की और कैसे कराई जा रही है। तो जो टेस्ट है आपका TGT PGT का, इसमें देखिए जो हो चुका है आपका पंद्रह तक हो चुके हैं टोटल टेस्ट। ठीक, और ये जब आप ज्वाइन करेंगे तो सारे टेस्ट आपको मिल जाएंगे। ये तो हैं कंप्लीट टेस्ट जो कंप्लीट यूनिट पे हैं। ठीक, जितना आपका सिलेबस में दिया गया सारे सिलेबस से यहाँ पे आपको बराबर प्रश्न मिलेगा। ठीक, एक तो आपका ये दस सेट हो गया। उसके बाद देखिए यूनिट के अकॉर्डिंग जितना यूनिट है, सौरमंडल का हो चुका है पचास प्रश्नों का, टोटल ये अस्सी प्रश्न लगभग कराए गए हैं। आज जो टेस्ट होगा ये आपका भूगोल की परिभाषा विषय क्षेत्र यानी कि थॉट से रिलेटेड है ये।
इसके बाद आपका भौतिक भूगोल से होगा उन्नीस जुलाई को, क्लाइमेटोलॉजी का बीस जुलाई को, जलमंडल का बाईस को, जैवमंडल का तेईस को, मानव भूगोल पच्चीस को, आर्थिक भूगोल छब्बीस को, प्रादेशिक आपका अट्ठाईस को और भारत का भूगोल आपका उनतीस जुलाई को होगा ये। तो टोटल टेस्ट का इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दिया गया है, यदि आप इंटरेस्टेड हैं तो दिए गए इस नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। ठीक, तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.